Hello friends, welcome to class 10th mathematics chapter first real numbers. So today we will solve question number second and third of the exercise 1.4. तो पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन को हम लोगों ने पिछली वीडियो में सॉल्व कर लिया था, तो अब हम लोग सेकंड क्वेश्चन और थर्ड क्वेश्चन सॉल्व करके इस, इस चैप्टर को पूरी तरह से फिनिश करेंगे, क्लोज करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये। तो सेकंड क्वेश्चन क्या है? सेकंड क्वेश्चन है write down the decimal expansions of those rational numbers in question number first above which have terminating decimal expansion. तो decimal expansion, terminating decimal expansion question number first में है जितना भी, उसको हमको टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन वो है जो भी है उसको हम लोग को डेसिमल एक्सपेंशन उसका लिखना है। तो टर्मिनेटिंग किसका है? तो फर्स्ट पार्ट है इसका, तो थर्टीन अपॉन में three one two five, thirteen upon में थर्टीन अपॉन में थ्री वन टू फाइव इसका टर्मिनेटिंग है। अब इसका हम लोग, हम्म, इसको हम लोग उसके फॉर्म में लिखेंगे, क्या बोलते हैं, वही डेसिमल एक्सपेंशन लिखेंगे इसका। तो इज इक्वल टू थर्टीन अपॉन में, अब इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, इसको दूसरे मेथड से मैं बता रहा हूँ। तो प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो five to the power five into में two to the power zero के फॉर्म में है, two to the power zero into में टू टू दी पावर ज़ीरो है। अब इसको two to the power five इसको इस तरह से करना है कि ये टेन के इसमें हो जाए। तो थर्टीन ऊपर नीचे हम अगर two to the power five से मल्टीप्लाई करते हैं, thirteen into two to the power five upon में five to the power five into में two to the power five is equal to thirteen into में two to the power five upon में, अब फाइव फाइव पावर दोनों में कॉमन है तो इसको हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं। एक्सपोनेंशियल आइडेंटिटी आप लोगों ने पढ़ी होगी, ऐसे ये हो गया, ये फाइव इंटू टू और पावर फाइव है आपस में। अब, अब क्या होगा, थर्टीन इंटू में two to the power five का वैल्यू क्या होगा, thirty two, two to the power five की वैल्यू थर्टी टू होगी, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, अब फाइव टू जा टेन टू दी पावर फाइव रहेगा। अब थर्टीन इंटू थर्टी टू, अब इसको हम लोग कर लिया जाए तो थर्टी टू अब इंटू में थर्टीन क्या होगा, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन और टू फोर्टी वन, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन, थर्टी नाइन और two forty one, four one six, तो फोर वन सिक्स अपॉन में टेन टू दी पावर फाइव हो गया। अब देखिएगा पावर फाइव है तो उतने डिजिट के बाद डेसिमल लगेगा, तो सिक्स के पहले एक, वन के पहले एक, फोर के पहले एक, नहीं हो रहा है तो एक और और एक और, तो zero point zero zero four one six, तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार में लगा। मैं साफ से लिख दे रहा हूँ zero point zero zero four one six, यही आंसर आएगा आप लोग का, उम्मीद करता हूँ यही आंसर। तो नाउ सेकंड पार्ट इसका क्या है, सेकंड पार्ट कौन सा टर्मिनेटिंग है, सेकंड वाला भी टर्मिनेटिंग है। सेकंड क्या है, सेवनटीन अपॉन में एट, सेवनटीन अपॉन में एट, इसको इक्वल करेंगे ऐसे सेवनटीन अपॉन में एट को, तो टर्मिनेटिंग में है ये, तो सेवनटीन अपॉन में two to the power cube है। अब टू क्यूब को आप ऊपर नीचे फाइव क्यूब जितना भी पावर है उतने के, अगर टू नहीं है तो फाइव से मल्टीप्लाई करिए, अगर फाइव नहीं है तो टू से मल्टीप्लाई करिए। और नीचे हमको टेन के पावर में लाने के लिए ये नया तरीका है डेसिमल, अगर सिर्फ नॉर्मली डिवाइड करके भी आप लोग कर सकते हैं, लेकिन क्लास टेंथ के बुक में इसी तरह दिया हुआ है, एनसीईआरटी में इसी तरह मैं बता रहा हूँ। तो seventeen into five to the power cube upon में टू क्यूब इंटू में फाइव क्यूब, ठीक। अब क्या होगा, सेवनटीन इंटू में फाइव का क्यूब अपॉन में टेन का क्यूब हो जाएगा ऐसे। नेक्स्ट सेवनटीन इंटू फाइव का आगे हम लोग करेंगे तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव और फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव अपॉन में टेन क्यूब। नेक्स्ट अब सेवनटीन से मल्टीप्लाई करके टेन क्यूब ऐसे कर लीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। मैं इतना नहीं बता रहा हूँ, चलिए मैं बता ही दे रहा हूँ, मैं हमेशा ऐसे ही करता हूँ, लेकिन कोई भी कन्फ्यूजन नहीं रहना चाहिए। आप लोग देख लें आप बढ़िया से वीडियो, लेकिन आप पहले आप लोग अपने ट्राई कीजिए करिए, तब मेरा देखिया कीजिए। तो सेवनटीन फाइव जा एटी फाइव, सेवनटीन टू ज़ार सेवनटीन टू ज़ार थर्टी फोर, थर्टी फोर और eight forty two, forty two, seventeen one जा सेवनटीन और फोर ट्वेंटी वन अपॉन में टेन का क्यूब, तो आगे तीन के रहेगा तो टू पॉइंट वन टू फाइव यही आएगा। ये यही हम लोग का डेसिमल एक्सपेंशन के बाद यही हम लोग का रिजल्ट आएगा। अब नेक्स्ट क्या है, डेसिमल टर्मिनेटिंग में नेक्स्ट पार्ट क्या है, तो टर्मिनेटिंग में ये सब नहीं है, थ्री फिफ्टीन अपॉन में सिक्स हंड्रेड या फिर थ्री अपॉन में थ्री ट्वेंटी करके कर लिया जाए हम लोग, थ्री अपॉन में थ्री ट्वेंटी।
फोर्थ पार्ट, फोर्थ पार्ट रुकिए, फोर्थ पार्ट फिफ्टीन अपॉन में सिक्स हंड्रेड, फिफ्टीन अपॉन में सिक्स हंड्रेड। आगे इसको सॉल्व करूँगा मैं, तो आगे सॉल्व करने के बाद थ्री अपॉन में थ्री ट्वेंटी, थ्री अपॉन में थ्री ट्वेंटी। अब इसका मैं प्राइम फैक्टराइजेशन करूँगा, तो प्राइम फैक्टराइजेशन के लिए, प्राइम फैक्टराइजेशन के लिए मैं देख ले रहा हूँ थ्री ट्वेंटी तो two to the power six into five, two to the power six into five, two to the power six into five. अब ऊपर नीचे, अब यहाँ पे five to the power one है तो five to the power five से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करूँगा तो three into five to the power five upon में two to the power six into five into five to the power five. और अब फाइव और वन नीचे सिक्स हो जाएगा पावर में, देखिए इधर five to the power one और five to the power five दोनों मिलकर के five to the power six हो जाएंगे, इसीलिए मैंने five to the power five से मल्टीप्लाई किया हूँ। तो अब थ्री इंटू में अब फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव जा one twenty five, one twenty five five जा सिक्स ट्वेंटी फाइव, तो वही थ्री, रुकिए मैं वैसे कर ले रहा हूँ मल्टीप्लाई करके, थोड़ा टिपिकल हो सकता है ये आपके लिए। फाइव फाइव जा फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव जा twenty five, twenty five into five one twenty five, one twenty five into five six twenty five, और सिक्स ट्वेंटी फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू जा टेन और ट्वेल्व, और सिक्स फाइव जा थर्टी और वन थर्टी वन, यही होना चाहिए। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू जा टेन और टेन और टू ट्वेल्व, फाइव सिक्स जा थर्टी और one thirty one, three one two five, three one two five यही आएगा। अब next two into two to the power six into five to the power six हो गया तो टेन टू दी पावर सिक्स हो जाएगा। थ्री इंटू थ्री, अब three into three one two five कर लिया जाए। अब इसको कैलकुलेट करेंगे हम लोग। अब कैलकुलेट करने के बाद हम लोग का nine three seven five upon में टेन टू दी पावर सिक्स आया। अब सिक्स डिजिट के बाद हम लोग डेसिमल लगा देंगे तो वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, तो zero point zero zero nine three seven five, एक डिजिट, दो डिजिट, तीन digit, four digit, five digit, six digit हो गया हम लोग का। ये हम लोगों ने लगा दिया ये। अब नेक्स्ट पार्ट है इसका क्या, फोर्थ पार्ट के बाद आप लोग का क्या हो गया, नेक्स्ट कौन सा टर्मिनेटिंग है, sixth part. Sixth part terminating है तो ट्वेंटी थ्री अपॉन में two to the power three, मैं इसको सोच रहा हूँ यहीं बता दूँ, इसको मैं यही बता दे रहा हूँ। तो इसको 23 अपॉन में इसमें है तो इसको ऐसे इक्वल टू में करेंगे तो 23 अपॉन में 5 का पावर एक कम है तो two to the power three five square और इंटू में फाइव अपॉन में इंटू फाइव, खाली फाइव से मल्टीप्लाई किया हूँ। और ट्वेंटी थ्री फाइव ज़ा कितना होगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव टू जा टेन और टेन और वन अलेवन। अब two to the power cube और five to the power cube हो गया ये, फाइव टू दी पावर टू और five to the power one मिलकर के five to the power cube करेंगे। अब इक्वल टू में क्या होगा, ten to the power cube, तो ten to the power cube में का मैं नहीं लिख रहा हूँ तो क्यूब रहेगा तो one two three three digit के बाद रहेगा तो जीरो पॉइंट वन वन फाइव। ठीक, अब नेक्स्ट पार्ट इसका क्या है, नेक्स्ट कौन सा टर्मिनेटिंग है, ये, ये वाला टर्मिनेटिंग है, इसको टर्मिनेटिंग है ये, तो इसमें भी वही कर लेते हैं हम लोग टेन बनाने के लिए। Two to the power five के फॉर्म में है ही, तो टू कम है तो टू इंटू टू अपॉन में फाइव इंटू टू, तो अपॉन में four, two to the power two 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 या फोर, फाइव टू या टेन, और अब जीरो पॉइंट फोर, यही आंसर आएगा आराम से, यही आंसर आ गया, मैं यही बता दिया हूँ। अब नाइन्थ पार्ट क्या है, सेवन अपॉन में टेन, सेवन अपॉन में टेन है तो टू इंटू फाइव इसमें है ही, टेन है ही, तो इक्वल टू जीरो पॉइंट सेवन हो जाएगा ये। आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, उम्मीद है, अगर नहीं भी समझ में आया होगा मैं अच्छे से सादा कागज़ में एक्सप्लेन कर दूंगा एकदम अच्छे से, कोई टेंशन नहीं है। चलिए अब नेक्स्ट पार्ट इसका क्या है, थर्ड क्वेश्चन। अब थर्ड क्वेश्चन क्या है, थर्ड क्वेश्चन है the following realNumbers have decimal expansion as given below. तो डेसिमल एक्सपेंशन ऐसे दिए हुए हैं, decide whether they are rational और not rational है कि नहीं, ये हम लोग को पहचानना है। अगर वो rational है तो and of the P by Q के फॉर्म में अगर वो है तो वो किस प्राइम फैक्टर्स क्यू किस फॉर्म में रहेगा, क्यू का प्राइम फैक्टर फैक्टर्स कैसा रहेंगे। तो पहला क्वेश्चन है forty three point one two three one four seven nine, तो ये टर्मिनेट हो रहा है, तो टर्मिनेट हो रहा है तो जाहिर सी बात है rational नंबर होगा। rational नंबर के लिए आप लोगों को पता होगा डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेटिंग हो या फिर नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होगा, तभी वो rational नंबर होगा। तो ये टर्मिनेटिंग है तो rational नंबर जाहिर सी बात है, अगर टर्मिनेटिंग है तो हम लोगों ने पिछले बार वीडियो में पढ़ा है। थर्ड क्वेश्चन है first forty three point one two three four five six seven eight nine, it is terminating, terminating, therefore it is rational. अब rational हम लोग, अब हम लोग को प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ क्यू के बारे में ब-, अगर टर्मिनेटिंग है, if terminating, terminating Therefore q is equal to 2 to the power n और 5 to the power m के फॉर्म में रहेगा। हम लोगों ने थ्योरम में पढ़ा है ये कि अगर टर्मिनेटिंग है तो ये इसके फॉर्म में रहेगा। तो prime factors, prime factor of q must be, must be क्या होना चाहिए, 2 रहना चाहिए या फिर 5 रहना चाहिए और बोथ, बोथ ओनली, इन्हीं तीनों में से कोई एक रहेगा तभी वो सेटिस्फाई करेगा। अब सेकंड पार्ट क्या है, अब ये तो नॉन इरेशनल होगा क्योंकि ये नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग है, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग है। Zero point one two zero one, one two zero, one two zero zero, one two zero zero zero, one two zero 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 आगे it is, it is, it is non terminating, terminating non repeating, therefore it is irrational. Okay, ये हो जाएगा हम लोग का। अब नेक्स्ट थर्ड पार्ट इसका क्या है, थर्ड पार्ट भी मैं बता दे रहा हूँ इसको फटाक से। थर्ड पार्ट क्या है इस क्वेश्चन का, थर्ड पार्ट है forty three point, forty three point one two three four five six seven eight nine और पूरे पे बार है, ठीक। अगर जानते ही हैं ये तब नॉन टर्मिनेटिंग, अगर बार लग गया तो नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग हो गया। It is non terminating, terminating
तो बोलने लगी कि बर्थडे भी है, त्योहार भी है, तो हम कहा
repeating, repeating, therefore it, it is rational. ये हो जाएगा rational. मैंने उम्मीद it is irrational, rational, okay ठीक है, ये वाला rational हो जाएगा, ठीक, थर्ड पार्ट rational हो जाएगा। अब क्या हो जाएगा, if non terminating repeating, non terminating, terminating repeating repeating, therefore q is does not equal to 2 to the power n और 5 to the power m के फॉर्म में q नहीं रहेगा। तो, तो इसका जो prime factor of q,
तो वो खाटू श्याम जी की
prime factor of q must be, must be other than, other than टू और फाइव और बोथ, इन तीनों से अलग अदर रहना चाहिए, तभी ये सेटिस्फाई होगा। इसी के साथ हम लोग का एक्सरसाइज 1.4 कंप्लीट होता है, चैप्टर नंबर फर्स्ट कंप्लीट होता है। चैप्टर नंबर फर्स्ट हम लोग का रियल नंबर कंप्लीट हो गया, क्लास क्लास टेंथ का चैप्टर फर्स्ट। उम्मीद है आप लोगों को समझ में आया होगा। तो आगे के लिए नमस्कार, इजाज़त चाहता हूँ, बाय बाय, थैंक यू.